गुजरात के कई जिलों में सरकारी अनाज का नया जत्था टेंडर प्रक्रिया और सर्वर डाउन के चलते पहुंच नहीं पाया है। bhavnagar समेत राज्य भर में इन दिनों सरकारी अनाज के लिए लाभार्थियों को धक्के खाने पड़ रहे हैं। दरअसल नई टेंडर प्रक्रिया और सर्वर डाउन होने के चलते कई जिलों में 30 प्रतिशत अनाज भी पहुंच नहीं पाया है। पिछले पाँच दिनों से पीडीएस सर्वर डाउन होने के चलते अनाज लेने आने वाले गरीबों को बार बार धक्के खाने पड़ रहे हैं। अनाज आपूर्ति विभाग द्वारा एक से पंद्रह तारीख तक सरकारी अनाज दुकानों में पहुंचा दिया जाता है, लेकिन इस बार सरकारी अनाज का जत्था नहीं पहुंच पाने से लाभार्थी परेशानियों का सामना कर रहे हैं। bhavnagar शहर जिला में 704 सरकारी अनाज की दुकानें हैं, जिसमें अनाज नहीं पहुंचने से लाभार्थियों और राशन शॉप संचालकों के बीच घर्षण भी देखने मिल रहा है।
bhavnagar સહિત સમગ્ર ગુજરાત રાજ્યમાં પીડીએસનું સર્વર છેલ્લા ચાર પાંચ દિવસથી ધીમું ચાલી રહ્યું છે. આજે અત્યારે એક કલાકથી એનઆઈસી સાથે ચર્ચા કરવા છતાં આ સર્વરને ચાલુ કરવામાં નથી. ગુજરાતમાં નિગમ તરફથી ખૂબ જ મોડો માલ મળે છે. હજી સુધીમાં ત્રીસ ટકા જથ્થો દુકાન સુધી પહોંચાડી ન શકે નિગમ અને સિસ્ટમ ઓનલાઈન સિસ્ટમને પણ ચાલુ રાખી શકતી નથી. આથી ગ્રાહકો પરેશાન થઈ રહ્યા છે અને દુકાનદારો સાથે ઘર્ષણ ઉત્પન્ન થઈ રહ્યું છે.